Good morning class two. Okay, now अब हमने अपनी नाइन पॉइंट ए एक्सरसाइज कर ली थी, ठीक है, जिसमें हमने थोड़े से मेजरमेंट सीखे थे, मीटर और सेंटीमीटर्स क्या होते हैं, ठीक है। ओके, अब हम इसके रिगार्डिंग कुछ सम्स करेंगे, ठीक है, एडिशंस के कुछ सम्स हैं तो वो हम करेंगे नाइन पॉइंट बी एक्सरसाइज में। तो मैं आपको पहले समझा देता हूँ कि नाइन पॉइंट बी एक्सरसाइज में वर्ड प्रॉब्लम्स का मीनिंग क्या है और एग्जैक्टली आपको इसमें क्या करना है, ठीक है, और कैलकुलेशन पार्ट वो आप खुद करेंगे। ओके, तो नाइन बी का जो पहला क्वेश्चन है वो मैं आपको समझाता हूँ क्या है। Aakriti walked for 327 metres in the morning and two ninety two ninety nine metres in the evening. Aakriti जो है वो सुबह वॉक करने जाती है, तो जब सुबह वॉक करने जाती है तो 327 मीटर्स वॉक करती है, मतलब चलती है सुबह 327 मीटर्स, और शाम को 299 मीटर्स शाम को चलती है, ठीक है। तो आपका पहला क्वेश्चन ये है, how much did she walked in all. तो वो सुबह और शाम को टोटल मिला के कितना चलती है, तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सुबह का पता है कि वो कितना चलती है, शाम को पता है कितना चलती है 299 मीटर्स, तो आपको क्या करना है, इन दोनों वैल्यूज़ को ऐड करना है, प्लस करना है, तो आपका इसका आंसर आ जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन है, when did she walked more and how much, कि कब उस वो ज़्यादा कब चलती है, मॉर्निंग में ज़्यादा चलती है कि इवनिंग में ज़्यादा चलती है, तो ये आप इजीली बता सकते हो। ये मॉर्निंग में चलती है इतनी 327 और इवनिंग में 229, तो कब ज़्यादा चलती है ये आप बता सकते हैं। और पूछा है कि कितना ज़्यादा चलती है, मॉर्निंग में अगर ज़्यादा चलती है तो इवनिंग से कितना ज़्यादा चलती है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, मॉर्निंग में आकृति जितना चलती है माइनस इवनिंग में आकृति जितना चलती है, ठीक है, इन दोनों को माइनस करेंगे तो आपका बी का आंसर आ जाएगा। तो ये आपको खुद कैलकुलेट करके आंसर निकाल के मुझे बताना है। Okay, coming to question number two. Question number two है, Guinness book of world record registered the length of the longest dosa is about 17 metres, ठीक है। Guinness book of world records क्या होती है, Guinness book of world records में दुनिया के जो भी रिकॉर्ड्स होते हैं, वर्ल्ड रिकॉर्ड्स, उसमें उसमें रजिस्टर होते हैं, उसमें लिखे जाते हैं। तो उसमें सबसे बड़ा डोसा बनाने का भी रिकॉर्ड है। तो सबसे बड़ा डोसा बनाने का जो रिकॉर्ड है वो है 17 मीटर्स का, ठीक है। तो जब ये डोसा बना 17 मीटर्स का, तो 10 फ्रेंड्स ने, टेन दस लोगों ने उसको चैलेंज किया कि हम ये 17 मीटर्स का डोसा पूरा खा जाएंगे, ठीक है। बट वो कितना खा पाए, they could eat only 9 metres of it. 17 metres का डोसा था, उसमें से वो 9 मीटर्स का डोसा खा गए, ठीक है, और बाकी उन्होंने पैक करा लिया, ठीक है। तो हमें ये बताना है कि कितना डोसा पैक हुआ। तो टोटल कितना लंबा डोसा था, 17 मीटर्स का, उसमें से कितना खा गए, 9 मीटर्स खा गए, तो बचा कितना, कैसे निकालेंगे, 17 को 9 से माइनस करेंगे, ठीक है, 17 माइनस 9 करेंगे, जो भी आंसर आएगा वो लेंथ ऑफ डोसा होगी जो कि पैक्ड हुआ। ओके, सेकंड क्वेश्चन आपको ऐसा करना है। थर्ड क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है, इसमें एक है ना चार्ट दिया हुआ है, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूँ, जस्ट अ सेकेंड।
थर्ड क्वेश्चन में आपको एक चार्ट दिया हुआ है, ये देखिए, ये बना हुआ है पूरा, ठीक है। इसमें ना क्या है, रोहन का घर है, गीता का घर है, गीता's हाउस, प्रियंका's हाउस, प्रियंका का घर, और मीना's हाउस, मीना का घर। और इन चारों घरों के बीच में है जिम, जहाँ पे एक्सरसाइज करने जाते हैं ना, जिम, ठीक है। तो अब ये पूछा गया है पहला क्वेश्चन, और यहाँ पे ना सबका डिस्टेंस दे रखा है कि प्रियंका का घर और जिम के बीच में कितना डिस्टेंस है, 200 मीटर्स का डिस्टेंस है। और जिम से गीता का हाउस कितना दूर है, 350 मीटर्स दूर है। मीना के घर से जिम कितनी दूर है, 500 मीटर्स दूर है। और रोहन का घर जिम से कितनी दूर है, 275 मीटर्स दूर है। अब इस डेटा को लेके हमको कुछ सवाल पूछे हैं, जैसे कि Priyanka went to the gym from home and then walked back home, how did she walked? Priyanka घर से जिम गई और जिम से वापस घर आ गई, ठीक है, दो चक्कर काटे उसने, एक बार जिम गई और जिम से वापस घर आ गई। तो बताओ टोटल कितना चली? तो प्रियंका यहाँ से जब जिम गई तो कितना चली, 200 मीटर्स, और वापस जिम से जब वापस घर आई तो कितना चली, वापस 200 मीटर्स, तो दो बार 200 मीटर्स चल गई। तो आपको क्या करना है, इसका डिस्टेंस पता करने के लिए 200 प्लस 200 करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। Okay, now coming to question number B, how far Rohan house is from Geeta's house. Rohan का घर कहाँ है, ये रहा रोहन का घर। गीता का घर कहाँ है, गीता का घर ये रहा। तो यहाँ से रोहन का घर और गीता का घर कितनी दूर है, तो रोहन के घर से जिम है 275 मीटर दूर और जिम से गीता का घर है 350 मीटर दूर। तो रोहन का घर गीता के घर से कितना दूर हुआ, इन दोनों को प्लस कर देंगे, 275 को और 350 को प्लस कर देंगे तो ये पता चल जाएगा कितनी दूर है, ये पूरा पता चल जाएगा कितनी दूर है, है ना। तो हमको यहाँ पे 275 और 350 को प्लस करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 है, how much did Geeta walk to go to the gym. Geeta को कितना वॉक करना पड़ता है जिम जाने के लिए। गीता जब जिम जाती है तो उसे कितना वॉक करना पड़ता है, यहाँ पे लिखा हुआ है कितना वॉक करना पड़ता है, ये रहा आपका आंसर, इतना वॉक करना पड़ता है, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन है, last question states Rohan went to gym and then to Geeta's house to collect books and Geeta went to Priyanka's house, who walked more and how much. ठीक है, तो रोहन जिम गया और फिर गीता के घर गया। पहले रोहन जिम गया और जिम से गीता के घर गया, ठीक है। तो ये तो हमें पता था यहाँ पे how far is Rohan from Geeta's house. Rohan यहाँ से गीता के घर गया तो कितना चला, दिस प्लस दिस, ठीक है, रोहन इतना वॉक किया। अब गीता प्रियंका के घर गई, गीता प्रियंका के घर गई, ठीक है, तो गीता को कितना चलना पड़ा, गीता को चलना पड़ा 350 प्लस 200 और रोहन को चलना पड़ा 275 प्लस 350। रोहन यहाँ से यहाँ गया और गीता यहाँ से प्रियंका के घर गई। तो आपको बताना है कि कौन ज़्यादा चला और कितना ज़्यादा चला। तो पहले आप रोहन का निकालेंगे, रोहन कितना चला, दिस प्लस दिस, और गीता कितनी चली? This 350 plus 200 metres. दोनों का पता चल गया हमको, रोहन और गीता कितने कितने चले। अब इसमें सिर्फ दोनों का जब हमें पता चल जाएगा तो हमें ये पता चल जाएगा कि किस कौन ज़्यादा चला। जो जिसकी आंसर ज़्यादा आया वो ज़्यादा चला, और कितना ज़्यादा चला तो आपको माइनस करना है। जो ज़्यादा चला और जो कम चला, ज़्यादा चला जो उसमें से कम जो होगा माइनस करेंगे एंड आपका आंसर आ जाएगा इसका। ओके, तो ये आपको एक्सरसाइज नाइन बी इसी तरीके से आपको करनी है, ठीक है। टू वर्ड प्रॉब्लम्स है और एक आपकी डायग्राम वाली प्रॉब्लम है, तो ये आप करके आप मुझे भेजिए and then in the next class will move to the next exercise which is nine C. Okay class, thank you.